तो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों को एक ऐसी कहानी सुनाता हूं जहां से आपको यह पता चलेगा कि रिस्क सबको लेना पड़ता है। जो नहीं लेना चाहते वो भी रिस्क लेंगे, जो लेना चाहते हैं उन्हें भी रिस्क मिलेगा। रिस्क सबके साथ जुड़ा हुआ है। जिस दिन आपने जिंदगी में कदम रखा, जिस दिन आपने अपनी आंखें खोली, उसी दिन से आप रिस्क ले रहे हैं। आप जब चलते थे आप गिर जाते थे, आपने रिस्क लिया चलने के लिए। आप जब बोलते थे तो तोड़ तोड़ कर आप हकलाते हकलाते बोलते थे, आज आप इतनी अच्छी बातें करने लगे हैं। आप जब पहली बार सीए में इंटर किए थे तो रिस्क था, रिस्क था सीपीटी क्लियर करने का, फाउंडेशन क्लियर करने का रिस्क था, intermediate क्लियर करने का रिस्क है, फाइनल क्लियर करने का रिस्क हमेशा आपके साथ है। ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मुश्किलों से कह दो कि मेरा खुदा बड़ा है। एक पंडित जी होते थे, उनके सामने सब अपनी प्रॉब्लम्स लेकर आते थे। पंडित जी के पास सब अपनी प्रॉब्लम्स लेकर आते थे और पंडित जी हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताते थे। बहुत समय पहले की बात है, एक महाज्ञानी पंडित हिमालय की पहाड़ियों में कहीं रहते थे। लोगों के बीच रहकर वह थक चुके थे और अब ईश्वर भक्ति करते हुए एक सादा जीवन व्यतीत करना चाहते थे। लेकिन उसकी प्रसिद्धि इतनी थी कि लोग दुर्गम पहाड़ियों, सकरे रास्तों, नदी झरनों को पार करके भी उनसे मिलना चाहते थे। उनका मानना था कि वह विद्वान उनकी हर समस्या का समाधान कर सकता है। फाइन सर, इस बार भी कुछ लोग ढूंढते हुए उनकी कुटिया तक आ पहुंचे। पंडित जी ने उन्हें इंतजार करने के लिए कहा। तीन दिन बीत गए, अब और भी कई लोग वहां पहुंच गए। जब लोगों के लिए जगह कम पड़ने लगी तब पंडित जी बोले, आज मैं आप सभी से एक प्रश्न का उत्तर दूंगा, पर आपको वचन देना होगा कि यहां से जाने के बाद आप किसी और से इस स्थान के बारे में नहीं बताएंगे, ताकि आज के बाद मैं एकांत में रहकर अपना साधना कर सकूं। चलिए अपनी अपनी समस्या बताइए। सबने अपनी अपनी समस्या बताई, सबने अपनी अपनी समस्या बताई। यह सुनते ही किसी ने अपनी परेशानी बतानी शुरू की, लेकिन वह अभी कुछ शब्द ही बोल पाया था कि बीच में किसी और ने अपनी बात कहनी शुरू कर दी। सभी जानते थे कि आज के बाद उन्हें कभी पंडित जी से बात करने का मौका नहीं मिलेगा, इसलिए वो जल्दी जल्दी से अपनी बात रखना चाहते थे। कुछ ही देर में वहां का दृश्य मछली बाजार जैसा हो गया। अंत में पंडित जी को चीख कर बोलना पड़ा, कृपया शांति बनाए रखें, अपनी अपनी समस्या एक पर्ची में लिखकर मुझे दें, अपनी अपनी समस्या एक पर्ची में लिखकर मुझे दें।
सभी ने अपनी अपनी समस्याएं लिखकर आगे बढ़ा दी। पंडित जी ने सारे पर्चे लिए और उन्हें एक टोकरी में डालकर मिला दिया और बोले, इस टोकरी को एक दूसरे को पास कीजिए। हर व्यक्ति एक पर्ची उठाएगा और उसे पढ़ेगा। उसके बाद उसे निर्णय लेना होगा कि क्या वो अपनी समस्या को इस समस्या से बदलना चाहता है कि नहीं चाहता है। मतलब सारे लोगों को बोला गया कि अपनी अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं उसे आप लिखकर एक टोकरी में बंद कर दीजिए। और उस टोकरी को सब जगह ले जाया गया और सबको एक पर्चा उठाने बोला और यह निर्णय लेना है लोगों को कि मेरी समस्या बड़ी है कि इस टोकरी में जो उसने पर्चा लिखवाया या उठाया उसकी समस्या बड़ी है। हर व्यक्ति एक पर्चा उठाता, उसे पढ़ता और सहम सा जाता। एक एक करके सभी ने पर्चियां देख ली, पर कोई भी अपनी समस्या के बदले किसी और की समस्या लेने को तैयार नहीं हुआ। सोचिए, मान लीजिए मैं फाइनल में हूं और मैंने भगवान से प्रेरणा की या प्रार्थना की, हे भगवान मुझे फाइनल क्लियर करवा दो, और कोई सी पी टी ही क्लियर नहीं हुआ अभी तक, तो वो प्रार्थना किया, भैया भगवान मेरी सी पी टी क्लियर करवा दो। तो उसने बोला भैया मैं ही अच्छा हूं इससे, तो मेरा एटलीस्ट फाइनल तो हो गया है। एक व्यक्ति ने कहा हे भगवान मेरी सैलरी पांच लाख रुपए हो जाए, और एक व्यक्ति जो थोड़ा कम इंटेलिजेंट था उसने बोला भगवान मेरी सैलरी दो लाख भी हो जाए तो काम चल जाएगा। तो जो व्यक्ति पांच लाख मांग रहा था वो कह रहा भैया मेरे को पांच लाख तो मिल रहा है, चार लाख तो मिल रहा है, मैं दो लाख में आ जाऊंगा नहीं तो। तो सारे लोगों की समस्या अपनी अपनी है, कोई अपनी समस्या दूसरे समस्या से मिक्स नहीं करना चाहता। सबको पहले ये लग रहा था कि मेरी समस्या बड़ी है, भगवान ने मुझे ही मुसीबत में डाला है। लेकिन जब हम दूसरों की समस्या देखें तो हमें लगा हमारी मुसीबत उनके मुसीबत के कंपैरिजन बहुत कम है। सबका यही सोचना था कि उनकी अपनी समस्या चाहे कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, बाकी लोगों की समस्या जितनी गंभीर नहीं है। दो घंटे बाद सभी अपनी अपनी पर्ची हाथ में लिए लौटने लगे। वे खुश थे कि उनकी समस्या उतनी बड़ी नहीं है जितना वो सोचते थे। फ्रेंड्स, ऐसा कौन होगा जिसकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है? हम सभी के जीवन में समस्याएं हैं। कोई अपनी हेल्थ से परेशान है तो कोई लैक ऑफ वेल्थ से परेशान है। हमें इस बात को एक्सेप्ट करना चाहिए कि लाइफ में छोटी बड़ी प्रॉब्लम्स आती ही रहेगी। ऐसे में दुखी होकर उसी के बारे में सोचने से अच्छा है कि हम अपना ध्यान उसके निवारण में लगाएं, उसके सॉल्यूशन में लगाएं। प्रॉब्लम्स के बारे में ज्यादा ना सोचकर उसके सॉल्यूशन पे ज्यादा ध्यान दें। और अगर उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है तो हम अदर प्रोडक्टिव चीजों में और अच्छी अच्छी चीजों में फोकस करें।
हमें लगता है कि सबसे बड़ी समस्या हमारी ही है, पर यकीनन जानिए इस दुनिया में लोगों के पास इतनी बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स है कि हमारी उसके सामने कुछ भी नहीं। इसलिए ईश्वर से जो भी दिया है उसके लिए थैंकफुल रहिए और एक खुशहाल जीवन जीने का प्रयास करिए। फाइन सर, तो कहने का मतलब यह है कि सबको प्रॉब्लम्स है, सबके लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आती है, उसको सॉल्यूशन में बदलने की कोशिश करें और अपने माइंड को किसी दूसरे चीज में फोकस करने की कोशिश करें। किसी को नींद ना आने की प्रॉब्लम है, आपको पता है लोग सोने के लिए, नींद लाने के लिए दवाई खाते हैं, और कुछ एक ऐसे स्टूडेंट्स हैं, कुछ मेरे पास आते हैं और बोलते हैं सर हमें इतनी नींद आती है, इतनी नींद आती है, इतनी नींद आती है कि सर हमें कुछ बताओ। एक को नींद नहीं आ रही है और एक को नींद पे नींद आ रही है। तो दोनों देखिए किस तरह से आप समझते हैं बातों को कि प्रॉब्लम सबके पास है। How to overcome your life problems, ये बहुत जरूरी चीज है। तो आप अपने लाइफ के प्रॉब्लम को सॉल्यूशन में बदलें और सॉल्यूशन के साथ आपको जिंदगी में सफलता मिले, यही कामना है मेरी। याद रखिएगा, पृथ्वी पर ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जिसको कोई प्रॉब्लम ना हो, और कोई भी प्रॉब्लम ऐसा नहीं है जिसका कोई सॉल्यूशन ना हो। मंजिल चाहे कितनी भी ऊंची क्यों ना हो दोस्तों, मंजिल चाहे कितनी ही ऊंची क्यों ना हो दोस्तों, रास्ते हमेशा पैरों के नीचे ही होते हैं। तो उस रास्ते को पार करते हुए आप सफल हो जाइए, बिल्कुल मत घबराइए। उस व्यक्ति की शक्ति का कोई मुकाबला नहीं जिसके पास शक्ति के साथ सहन शक्ति है, प्रॉब्लम्स को झेलने का कैपेसिटी हो। तो फ्रेंड्स, I hope आज की जो ये एक रिस्क टेकिंग एबिलिटी आपको बताई गई है, लाइफ में सबको रिस्क लेना पड़ता है, सबके साथ प्रॉब्लम्स आते हैं, बस उसको सॉल्व करके सक्सेस की ओर बढ़े, यही आपको हमेशा प्रयास करते रहना चाहिए। I hope आप इस अच्छी सोच को अपने लाइफ में भी इंप्लीमेंट करोगे। Fine sir.